Hello everyone, this is Shankar Pratap Singh and you are watching S P S Films on YouTube channel. तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे जुपिटर यानी गुरु जब बर्थ चार्ट के नाइन्थ हाउस में आता है तब उसका आपकी लाइफ में क्या इम्पैक्ट पड़ता है। नाइन्थ हाउस, जैसा हम जानते हैं, नाइन्थ हाउस का संबंध है हमारे बिलीफ से। जो भी हमारा रिचुअल बिलीफ है, जो भी हमारा धार्मिक बिलीफ है, जो भी हम अपने धर्म के बारे में सोचते हैं, जैसा भी हम अपने धर्म को समझते हैं, जैसे भी हम जानते हैं अपने ईश्वर को, अपने उस परमात्मा को जिसने हमें जन्म दिया है, उनके रिगार्डिंग जैसा भी हमारा फेथ है, जैसा भी हमारा विश्वास है, उसका संबंध नाइन्थ हाउस से है। दूसरा, जो इन चीज़ों के बारे में हमें ज्ञान दे उसका संबंध भी नाइन्थ हाउस से है। जैसे गुरु, फादर, आपके टीचर और कोई भी रिलीजियस बुक्स जिनका संबंध धर्म की चीज़ों से है, इन सब चीज़ों का संबंध नाइन्थ हाउस से है। दूसरा, नाइन्थ हाउस जो है उसका संबंध है वर्ल्ड व्यू से, यानी इस संसार को जिस तरीके से हम देखते हैं, जो भी हमारा समझने का तरीका है इस संसार को, इस दुनिया को, दुनिया के बारे में जैसे भी हमारे विचार हैं, उनका संबंध भी नाइन्थ हाउस से है। नाइन्थ हाउस का संबंध हायर कोर्सेज से है। जितनी भी बड़ी नॉलेज होती है, जितनी भी ऐसी नॉलेज होती है जिसमें आपको डिग्री करनी पड़ती है, जितनी भी ऐसी नॉलेज होती है जिसमें आपको पी एच डी करनी पड़ती है, जितनी भी ऐसी नॉलेज होती है जिनका संबंध हमारे धर्मा से है, गॉड से है, जैसे वेद और वेदांत, जैसे रामायण, गीता, बाइबल, कुरान, ये जितनी भी बुक्स हैं या जितनी भी नॉलेज है, इनका संबंध नाइन्थ हाउस की चीज़ों से है। और जो नाइन्थ हाउस है वो है हमारे कर्मा का एंडिंग पार्ट, यानी टेंथ हाउस हमारा कर्मा और टेंथ हाउस से ट्वेल्थ हाउस यानी हमारे कर्म का सबसे आखिरी पार्ट। इसलिए आपने देखा होगा कि मोस्टली जो लोग बुजुर्ग होते हैं उनका जो रुझान होता है वो धर्म की तरफ चला जाता है, भगवान की तरफ चला जाता है। आप ज़्यादातर ओल्ड एज में भगवान को समझना चाहेंगे। आप उस टाइम ये नहीं जानना चाहेंगे कि मेरा बिजनेस कैसा हो और मुझे अपने नाम के बारे में क्या करना है, मुझे अपनी पहचान के बारे में क्या करना है, मैं कितना वेल्थी बनूं। आपका सारा फोकस जो है वो गॉड की तरफ चला जाता है, क्योंकि जो नाइन्थ हाउस है वो आपके कर्म का एंड पार्ट है। Jupiter Jupiter हमारी नॉलेज है, हमारा विजडम है। Jupiter का संबंध गुरु से है, टीचर से है। किसी विमेन के चार्ट में अगर Jupiter है तो उसका संबंध उसके हस्बैंड से है, मेल चाइल्ड से है। Jupiter हमारा बिलीफ है। Jupiter जो है वो बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक है। दूसरा, Jupiter का संबंध ग्रोथ से है, एक्सपेंशन से है, और Jupiter कहीं ना कहीं लक का भी कारक है। तो Jupiter अगर नाइन्थ हाउस में आएगा तो धर्म की चीज़ों में जो हमारा इंटरेस्ट है बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। यानी हम डिफरेंट डिफरेंट तरीके की बुक्स को पढ़ेंगे, धर्म के बारे में हम अपनी नॉलेज को बहुत ज़्यादा बढ़ाएंगे। धर्म की चीज़ों में हमारा इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है, क्योंकि गुरु का संबंध है एक्सपेंशन से, ग्रोथ से। तो हो सकता है गुरु अगर आपके नाइन्थ हाउस में हो तो धर्म की बहुत सारी बुक्स को आप पढ़ें, बहुत सारे मंदिरों में आप जाएं, बहुत ज़्यादा धार्मिक स्थलों में आप जाएं, एक से ज़्यादा आपके गुरु हों, एक से ज़्यादा आपके टीचर हों, एक से ज़्यादा धर्म को जानने की कोशिश करें, अलग अलग कल्चर के धर्म को जानने की आप कोशिश करें, अलग अलग कल्चर को समझने की कोशिश करें। आपकी जो नॉलेज है वो बहुत बढ़ जाएगी धर्म के रिगार्डिंग। यानी इस संसार को देखने का जो आपका तरीका है वो बहुत विस्तारित हो जाएगा, बहुत बढ़ जाएगा। एक आम आदमी सिर्फ अपने ही धर्म के बारे में सोच रहा है, अपने ही गॉड के बारे में सोच रहा है, लेकिन आप और भी धर्म के बारे में सोचोगे, और भी धर्म के जो देवी देवता हैं या जो उनके रिलीजियस गुरु हैं जिनके ऊपर भी उनका बिलीफ है, उन चीज़ों के बारे में भी आपका इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा रहेगा।
क्योंकि धर्म की जितनी भी नॉलेज होती है, चाहे वो हिंदू धर्म हो, चाहे वो मुस्लिम धर्म हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई धर्म हो, या और भी जितने धर्म हैं, इन सब चीज़ों के बारे में आप नॉलेज को गैदर करेंगे। आपकी नॉलेज एक आम आदमी से बहुत ज़्यादा होगी। इसलिए हो सकता है कि आप कोई धार्मिक गुरु बन जाएं, कोई धार्मिक टीचर बन जाएं, कोई प्रीचर बन जाएं, कोई महान पंडित बन जाएं। बट अगर गुरु मान लो अगर यहाँ पर अपने डेबिलिटेशन में अगर होता है, यानी कैप्रिकॉर्न साइन में होता है, नीच का होता है, आपकी जो नॉलेज होगी ना वो भी बहुत ज़्यादा मेटलिस्टिक होगी। यानी धर्म के बारे में जो आपकी नॉलेज होगी वो ऐसी होगी कि धर्म के थ्रू आप चीज़ों को अचीव करना चाहेंगे, मेटलिस्टिक चीज़ों को आप अचीव करना चाहेंगे। तो हो सकता है कि आप रियल धार्मिक गुरु ना हो, रियल धार्मिक टीचर ना हो, या कोई भी गुरु ना हो। गुरु के रोल में हो सकता है कि आप मेटलिस्टिक गेन करें, आप अपनी नॉलेज को यूज़ करें अपने आप को रिच बनाने के लिए, अपने आप को पैसा वाला बनाने के लिए। क्योंकि नीच का गुरु जो है वो धर्म को अलग तरीके से समझने की कोशिश करता है। नीच का प्लेनेट यानी नीच तरीके से चीज़ों को करना, नीचता दिखाना, छोटी सोच रख के उन चीज़ों को करना। दूसरी चीज़ ये कि मान लो आपके फादर हैं और हो सकता है कि आपके फादर अर्ली लाइफ में आपको छोड़ के चले जाते हैं या कहीं भी चले जाते हैं, या सही तरीके से आपके साथ रह नहीं पाते हैं या आपकी परवरिश नहीं कर पाते हैं। तो उस कंडीशन में एक चीज़ और भी हो सकती है कि आपके फादर का रोल कोई अदर पर्सन करे, यानी ये हो सकता है कि आपके ग्रैंडफादर आपको पालें, या आपका कोई बड़ा भाई है वो आपको पाले, या कोई आपके ग्रैंड अंकल हैं वो आपको पालें, या जहां आपकी शादी होती है वहां जो आपके हस्बैंड के फादर हैं वो फादर ही फादर वाला रोल आपके साथ अदा करें। तो ये हो सकता है कि आपकी लाइफ में एक से ज़्यादा फादर हो सकते हैं जो आपकी लाइफ में फादर की तरह एक्ट करें और फादर वाला रोल अदा करें। दूसरा, अगर किसी वुमेन के चार्ट में अगर नाइन्थ हाउस में गुरु है तो हो सकता है आपकी मुलाकात आपके हस्बैंड से किसी मंदिर में हो, किसी ऐसी जगह हो जहां पर पूजा पाठ हो रही हो, या हो सकता है कि जो आपके हस्बैंड हो वो कोई पंडित हो, कोई टीचर हो, कोई गुरु हो, कोई प्रिस्ट हो।
या ये हो सकता है कि जिस मंदिर में आप गए हैं मान लो पूजा के लिए, या जो भी धर्म स्थान में आप गए हैं अगर मान लो किसी भी काम के लिए, तो हो सकता है आपके हस्बैंड वहाँ पर किसी ना किसी एक्ट में इन्वॉल्व हों, चाहे वो पूजा करने आए वहाँ पर या खुद ही पुजारी हों या किसी ऐसे फंक्शन में बैठे हों जहाँ रिलीजियस चीज़ें जो हैं वो हो रही हों, यानी धार्मिक एक्टिविटीज़ हो रही हों, तो ऐसी चीज़ों में आपके हस्बैंड की इन्वॉल्वमेंट हो सकती है और आपकी मुलाकात आपके हस्बैंड से ऐसी जगह हो सकती है जहां पर धार्मिक एक्टिविटीज़ हो रही हो। दूसरी ये चीज़ कि नाइन्थ हाउस में अगर जुपिटर होगा तो जुपिटर अपने फिफ्थ एस्पेक्ट से देखेगा फर्स्ट हाउस को, सेवेंथ एस्पेक्ट से देखेगा थर्ड हाउस को, नाइन्थ एस्पेक्ट से देखेगा फिफ्थ हाउस को। तो अगर जुपिटर अगर फर्स्ट हाउस को देखता है तो आपके ज्ञान को, आपकी नॉलेज को बढ़ा देगा, आपको बहुत ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक कर देगा, आपको बहुत ज़्यादा ज्ञानी बना देगा, आपको बहुत ज़्यादा पॉजिटिव कर देगा चीज़ों के रिगार्डिंग। दूसरा, फर्स्ट हाउस का संबंध हमारी बॉडी से है, जुपिटर का संबंध एक्सपेंशन से है, तो हो सकता है बॉडी में ग्रोथ कर दे, यानी आपके फैट को जुपिटर यहाँ पर बढ़ा दे। थर्ड हाउस को जुपिटर देखेगा तो आपके भाई बहन आपके लिए बहुत ज़्यादा लकी होंगे, एक से ज़्यादा भाई बहन होने का योग हो सकता है, आपकी कम्युनिकेशन स्किल बढ़ सकती है और जिन चीज़ों को आप मैनेज करते हैं उन चीज़ों को आप अच्छे तरीके से मैनेज कर सकते हैं, because third house जो है उसका संबंध है मैनेजमेंट से। थर्ड हाउस का संबंध है जो लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके कोलीग्स, तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा लकी हो सकते हैं। फिर जुपिटर नाइन्थ एस्पेक्ट से देखता है फिफ्थ हाउस को, पॉलिटिकल चीज़ों की नॉलेज बढ़ सकती है, पॉलिटिकल चीज़ों में इंटरेस्ट बढ़ सकता है, क्रिएटिव चीज़ों में इंटरेस्ट बढ़ सकता है, ड्रामेटिक परफॉर्मेंसेज में आपका इंटरेस्ट आ सकता है। फिफ्थ हाउस का संबंध मंत्राज से भी है, तो जुपिटर की अगर नॉलेज फिफ्थ हाउस में पड़ती है तो मंत्रों में भी इंटरेस्ट आ सकता है, हो सकता है आप एक से ज़्यादा मंत्रों को सीखने की कोशिश करें। नाइन्थ हाउस जो है वो इलेवेंथ हाउस का इलेवेंथ हाउस है, यानी इलेवेंथ हाउस हमारा गेन और नाइन्थ हाउस इलेवेंथ हाउस का गेन। तो इलेवेंथ हाउस के गेन में अगर जुपिटर होगा तो इलेवेंथ हाउस की चीज़ों से आपको काफ़ी गेन हो सकता है, आपके नेटवर्क सर्कल से आपको बहुत ज़्यादा गेन हो सकता है, आपके फ्रेंड सर्कल से आपको बहुत ज़्यादा गेन हो सकता है।
Jupiter अगर अपने ऑन साइन में है नाइन्थ हाउस में, तो आपको बहुत रिच, बहुत वेल्थी बना सकता है अपने नॉलेज के रिगार्डिंग, धर्मा के रिगार्डिंग। मान लो कोई आप धार्मिक टीचर हैं, मान लो कोई आप धार्मिक गुरु हैं, या मान लो आप प्रोफेसर हैं या कोई पंडित हैं, तो अपने काम के थ्रू आप बहुत ज़्यादा वेल्थी बन सकते हैं। तो दोस्तों, आज हमने आपको बताया कि जुपिटर अगर आपके बर्थ चार्ट के नाइन्थ हाउस में आता है तब आपकी लाइफ में क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं। अगर आप भी जानना चाहते हैं कि आपका जुपिटर आपके बर्थ चार्ट में आपको क्या-क्या फ़ायदा करवा सकता है, तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आप हमसे पर्सनली बात करना चाहें, कंसल्ट करना चाहें या पर्सनली हमसे मिलना चाहें, तो आप हमारी वेबसाइट के थ्रू हमें मेल कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं और दोस्तों आप हमसे बात भी कर सकते हैं। Thanks for watching, bye bye.